हेलो गेस वेलकम बेक टू अगेन आई टेक अब इंदी यूटूब चैनल मेरा नाम है तुरुवीन सुगेस आज क्रिस ब्राहन ने उड़ो में बात कने वाले की हाउ टू मेक फोटो कोलेज ओन आइफोन बहुती सारे आईफोन एड आईपी डूजेस फोटो कोलेज या तो फोटो ग्रीड को बनाने के लिए बहुती सारी पेड एप्लिकेशन का यूज करते है आज आपको ऐसी ट्रिक दिखाने वालो जिससे आपको कोई भी एप्लिकेशन्स डाउनलोड करें बीना आप इजिली फोटो कोलेज या तो फोटो ग्रीड को बना सकते हो इस अभी सिंपल स्टिप आपको अपने आईफोन में फोलो करना होगा सबसे पहले आपका आईफोन में कंट्रूल सेंटर ओपन करके स्ट्रोंग वाइफा या तो मोबाल डेटा से कनेक कर लेजिए फिर आपको ओपन करना होगा सोटकर्स अप्लिकेशन राइट एंड सेट बोटम पे आपको गैलरी का ओप्सन्स मिल जाता है उसके उपर क्लिक कर लेजिए गैलरी की सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पे आपको सिंपल लिखना है फोटो जैसे ही आप यहाँ पे फोटो लिखोंगे आपको first one options मिलता है फोटो कोलेज का आपको एक सोटकर्स मिल जाता है उसको simply add सोटकर्स करके add कर लेना होगा ये फोटो कॉलेज का सोटकर्स को आपने Ed to Kelly About case से यूज़ करते है जैसे ही आप सोटकर्स पे क्लिक करोगे आपका फोटोज एप ओपन हो चैगा वहाँ से आपको जो फोटोज को फोटो कॉलेज में लेना है और सबी को सिलेक कर लिजिए photo select करने के बाद आपको left hand side bottom पे share icon मिल जाता है उसके उपर click करके आप save photo पे click करके अपने photos app में save कर सकते हो इस photos का use करके easily आप अपने कोई भी photos को photo grid या तो photo college में convert कर सकते हो without कोई भी applications को download करें भी न आपने जो photos grid या तो photo college बना है उसको आप photos applications में open करके देख सकते हो की easily आपके photos app में save हो चुका है I hope आपको यह amazing video helpful लगा हो helpful लगे तो please like comment से subscribe आपके friend को भी share कर देना ताकि ऐसी amazing tips and tricks के वीडियो लाता रहूंगा thank you so much take care bye bye